सो गाइस कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मेरे एक फ्रेंड का आईडी बैन हो चुका है और आज की इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ कि मेरे उस फ्रेंड का id unban हो चुका है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसके बारे में फुल डिटेल में बात करेंगे कि आखिर ये बैन क्यों हुआ, कैसे अनबैन हुआ, अगर आपका आईडी बैन हो जाता है कैसे आप अनबैन करवा सकते हो और कौन कौन से तरीके हैं जिससे वर्क करता है, सब कुछ के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। और अगर आपका आईडी बैन नहीं हुआ है तो भी वीडियो को पूरा देख लेना, आने वाले टाइम में आपको काम आ सकता है। आपके अगर किसी फ्रेंड का आईडी बैन हो जाता है, वो आपको पूछे कि कैसे अनबैन हो सकता है, तो उस टाइम पे भी आप इस वीडियो के अंदर जो आपको सीखने को मिलेगा वो आप उसको बता सकते हो कि क्या सीन चलता है इसका। सो ज़रूर से इस वीडियो को पूरा देखना। पूरा देखने के बाद अगर आपको ये पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। चलो आज की इस अमेजिंग वीडियो को शुरू करते हैं। सो, जैसा कि मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था, मेरे एक फ्रेंड का आईडी बैन हो गया। तो सबसे पहले उसी बात को क्लियर कर लेते हैं कि आखिर बैन क्यों हुआ था और अनबैन कैसे हुआ, वो मैं आपको बताता हूँ उसके बाद में। लेकिन पहले ये क्लियर कर लेते हैं कि आखिर बैन हुआ क्यों था। सो बेसिकली गाइस हुआ क्या था कि वो एक इमुलेटर प्लेयर है, यानी कि पीसी में खेलते हैं। पीसी के अंदर आपको पता है इमुलेटर होता है, एमएसआई होता है, ब्लू स्टैक का, काफ़ी सारे ऐसे अलग अलग इमुलेटर है जिसमें आप free fire खेल सकते हो पीसी के अंदर। सो, उसके साथ सीन ऐसा हुआ कि उसका पीसी थोड़ा बहुत लैग करता था, उसकी वजह से गेम भी लैग करता था। वो क्यों करता था वो तो आप जानते हो कि अगर लो एंड पीसी है उसके अंदर अगर ज़्यादा कुछ अच्छी चीज़ें नहीं लगी पीसी के अंदर, और उसी लैग को फिक्स करने की वजह से उसने यूट्यूब पे एक ट्यूटोरियल देखा जहाँ पे उस बंदे ने अपनी आईडी के अंदर वो यूज़ करके दिखाया एक एप्लीकेशन, यानी कि इमुलेटर के अंदर जैसे free fire लगता है वैसे उनने जो है एक एप्लीकेशन लेके दिखाया और बोला कि इस एप्लीकेशन के अंदर जाना और ये सारी सेटिंग कर लेना, उसके बाद में आपका लैग खत्म हो जाएगा, लैग कम होगा पीसी के अंदर, यानी कि जो गेम के अंदर इमुलेटर के अंदर जो लैग हो रहा है गेम, वो लैग होना कम हो जाएगा। ऐसा उसने उस वीडियो के अंदर अपनी आईडी के अंदर यूज़ करके बताया था। सो इसीलिए मेरे फ्रेंड ने सिंपली उसको डाउनलोड किया, उसने जैसा जैसा बताया वो वो सारे सेटिंग कर लिए, और वो सेटिंग करने के एक घंटे बाद जब उसने आईडी अपना ओपन किया फिर से, तो उसको दिखाई दिया ये वाला मैसेज, यानी कि आपका आईडी बैन हो चुका है, ऐसा सिंपल सा मैसेज मिला उसको। सो जैसे ही बैन हुआ उसने मेरे को बताया, तो मैंने उसको सिंपल सा बता दिया कि इसमें तुम्हारी ही गलती है, तुमने अगर कोई भी चीज़ की है दूसरे को देख के तो इसके अंदर गलती तो तुम्हारी है। मैंने साफ साफ वहीं पे बोल दिया था ये बात को। लेकिन मैंने उसको ये भी बोला था कि कस्टमर सपोर्ट के अंदर आप एक रिक्वेस्ट डाल के देख लो, हो सकता है एक दो परसेंट चांस होता है कि आपका अनबैन हो जाए। और वैसा ही हुआ, उन्होंने पूरा स्टेप वाइज सारा काम किया और उनका आईडी अनबैन हो गया फाइनली। तो मैं आपको डिटेल में बताता हूँ कि कैसे आप अपना रिक्वेस्ट डाल सकते हो, कैसे अनबैन हो सकता है। लेकिन हाँ गाइस, उससे पहले एक बात को ध्यान रखना, ये जो मैंने आपको सीन बताया मेरे फ्रेंड के साथ जो भी हुआ, उसने गलती से ये सारी चीज़ें की थी, उसको नहीं पता था कि ये सब करने से बैन होगा, उसने कोई हैक वैक नहीं लगाया था। मोस्टली लोग क्या करते हैं, कुछ हैक वैक ऐसी चीज़ें यूज़ करते हैं और उसके बाद में आईडी बैन हो जाता है, उसके बाद में वो सोचता है कि अनबैन हो जाएगा और यूट्यूब पर सर्च करते हैं कि how to unban. लेकिन जो गेम का सिस्टम है वो लोग को पता है, अगर आप एक रिक्वेस्ट डाल रहे हो तो उनको ऐसा पता होता है कि ये बंदा रिक्वेस्ट डाल रहा है, ये कैसा बंदा है, अगर इसने कौन सी फाइल यूज़ करी, कितने दिन तक यूज़ करी, कितने टाइम तक यूज़ करी, उसको यूज़ करने के बाद इसने कितने मैच खेले, सारी डिटेल उनके पास रहती है बैकएंड में, जहाँ पे वो लोग देख सकते हैं आपके रिक्वेस्ट के अंदर। सो कभी भी ये मत सोचना कि कुछ भी मैं गलत काम कर लूँ उसके बाद मैं रिक्वेस्ट डाल दूंगा अनबैन हो जाएगा।
ऐसा कभी भी नहीं होने वाला है। और हाँ, इनकी वेबसाइट पे क्लियरली इन्होंने मेंशन कर रखा है कि इनकी पॉलिसी के हिसाब से ये कभी भी आईडी अनबैन नहीं करते हैं और किसी का रिक्वेस्ट भी नहीं लेते हैं। यानी आप सोच रहे होंगे कि अगर ये रिक्वेस्ट नहीं लेते हैं तो मेरे फ्रेंड ने रिक्वेस्ट कैसे डाला, वो मैं आपको थोड़ा बहुत क्लियर करूंगा। लेकिन ये ध्यान से समझ लेना कि इन्होंने साफ साफ बता रखा है कि आपकी रिक्वेस्ट भी हम नहीं लेंगे और इसके खिलाफ हम लोग कोई भी बात भी नहीं करते और एक बार आईडी बैन कर देने के बाद कभी भी अनबैन भी नहीं करते। लेकिन हाँ, जैसे मेरे फ्रेंड के साथ हुआ, उसने गलती से कुछ चीज़ कर दी, उसकी वजह से उसका आईडी बैन हो गया। तो अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ हुआ है तो आप ट्राई कर सकते हो ये वाली मेथड को। क्या पता मेरे फ्रेंड की तरह आपका आईडी भी अनबैन हो जाए। तो मैं जो बताने वाला हूँ वो ट्राई कर लेना अगर आप करना चाहो तो। लेकिन हाँ, याद रखना कि गारंटी नहीं है कि अनबैन हो जाएगा। बाकी चलो मैं आपको दिखा देता हूँ कि कैसे आपको कहाँ पे जाना है और कैसे प्रॉपर रिक्वेस्ट सबमिट करना है। और अगर ये वाली रिक्वेस्ट डालने के बाद आपका अनबैन हो जाए तो Instagarm पे मैसेज करना मत भूलना। सो, आपको यहाँ पर प्रॉपर रिक्वेस्ट सबमिट करने के लिए क्या करना है, अपना गूगल ओपन करना है। गूगल पर सर्च करना है free fire support India और कुछ इस तरीके का पेज आपके सामने आएगा। यहाँ पर आपको सबमिट और रिक्वेस्ट का ऑप्शन दिखता है तो इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जहाँ पे आपको अपना आईडी लॉगिन कर देना है। यहाँ पे वही आईडी लॉगिन करना जो आईडी आपका था, जो बैन हो चुका है, तो वो लॉगिन कर लेना। उसके बाद में आपको कुछ इस तरीके का पेज दिखेगा सबमिट अ न्यू रिक्वेस्ट करके। तो इसके अंदर आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है free fire और उसके बाद आपको अगले पेज पे भेजा जाएगा जहाँ पे आपको अपनी सारी डिटेल भर देनी है। जो आईडी बैन हुआ था उसकी सारी डिटेल भर देना, जैसे कि यहाँ पे यूआईडी मांगा हुआ है, इन गेम नेम मांगा हुआ है, ये सब भर देना। इसके बाद में गाइस यहाँ पे टाइप ऑफ रिक्वेस्ट का जो ऑप्शन है, यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है गेम कॉन्सर्न्स और इसके बाद में select the type of problem है, यहाँ पे आपको टेक्निकल इशू सिलेक्ट कर देना है। अब देखो एक बात मैं आपको क्लियर कर दे रहा हूँ, यहाँ पे ये दोनों चीज़ें जो मैंने सिलेक्ट की है ये दोनों गलत है, क्योंकि यहाँ पे अकाउंट बैन के रिलेटेड कोई भी रिक्वेस्ट नहीं ली जाती है, ऐसा कि हमने बोल रखा है। लेकिन जब मैंने अपने फ्रेंड को पूछा कि अगर कोई ऑप्शन ही नहीं है तो उसने रिक्वेस्ट में क्या सिलेक्ट किया, तो उसने यही सिलेक्ट किया था, इसलिए मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। तो ये दोनों आप सिलेक्ट कर लेना, बाकी की सारी डिटेल भर देना। और डिटेल भरने के बाद आप अपना एक स्क्रीनशॉट भी डाल देना, लास्ट में स्क्रीनशॉट डालने का ऑप्शन आता है तो वहाँ पे अपना स्क्रीनशॉट डाल देना, जो आईडी बैन हुआ है उसका स्क्रीनशॉट आ रहा होगा। और हाँ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि मेरे फ्रेंड ने क्या लिखा था पूरा इंग्लिश के अंदर। आपको एक बात याद रखना, इंग्लिश के अंदर पूरा ध्यान से लिखना, अगर आपने इंग्लिश में नहीं लिखा है तो नहीं हो पाएगा, आपको इंग्लिश में ही पूरा लिखना पड़ेगा। और ऐसा नहीं कि मेरे फ्रेंड ने जो लिखा वो सेम टू सेम आपने डाल दिया, आपके साथ जो भी प्रॉब्लम हुआ है उसको सही से एक्सप्लेन करना। क्योंकि एक बात याद रखना कि मुझे नहीं पता कि आपकी आईडी में आपने क्या किया था, लेकिन गेम वालों को ये पक्का पता है कि आपकी आईडी में आपने क्या यूज़ किया था, कोई हैक फाइल लगाया था या फिर जो भी लगाया था आपने, जो भी गलती की थी वो सारी उनको पता होती है कि इसने क्या क्या किया अपनी आईडी के साथ। तो वहाँ पे कुछ भी गलत मत लिखना, अगर आपने हैक यूज़ किया है तो ऐसा मत लिखना कि मैंने हैक यूज़ नहीं किया, मैंने ऐसा कुछ किया था।
अगर आप वहाँ पे कुछ भी गलत लिखोगे तो गेम वाले डायरेक्टली आपकी रिक्वेस्ट को हटा देंगे। और हाँ, कभी-कभी आपका रिक्वेस्ट डायरेक्टली हट जाता है अगर आप सही से टाइप नहीं करते हो पूरा मैसेज इंग्लिश के अंदर। तो एक बार करना, दो बार करना और तीन बार ज़रूर से ट्राई कर लेना रिक्वेस्ट डाल के। अगर आपका लक भी मेरे फ्रेंड की तरह अच्छा हुआ तो ज़रूर से आपका आईडी भी अनबैन हो सकता है। और ये वीडियो जस्ट एक इन्फॉर्मेशन वीडियो था। और लास्ट चीज़ मैं आपको एक और बता दे रहा हूँ, यूट्यूब के ऊपर सर्च करना बंद कर दो कि how to unban my ID. काफ़ी सारे बंदों का आईडी बैन होता है तो सर्च करते रहते हैं पूरे दिन और अलग अलग तरीके ट्राई करते रहते हैं। बस एक ही ऑप्शन है जो कि मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। इसके बाद आपको कोई भी वीडियो यूट्यूब पर देखने की ज़रूरत नहीं है। अगर किसी का भी आईडी बैन हो जाता है, वो आपको पूछता है कि भाई मैं क्या कर सकता हूँ, तो आप उसको ये वाले वीडियो का लिंक शेयर कर सकते हो। और हाँ, अगर आप चाहते हो मैं ऐसे ही और भी इन्फॉर्मेशन वाले वीडियो बनाऊं तो आप लोग कमेंट कर सकते हो कौन से टॉपिक के ऊपर आपको चाहिए। मैं आने वाले टाइम में ज़रूर से ट्राई करूंगा। लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।